Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class9th History की बुक का chapter 4, Forest Society and Colonialism. तो देखिए, फॉरेस्ट होता है जंगल, सोसाइटी होता है हमारा समाज, और Colonialism का मतलब होता है कि कोई दूसरा देश किसी, जैसे सपोज करिए ए देश है और ये बी देश है, ए देश काफ़ी अमीर है और बी देश गरीब है, तो अगर ए देश आकर के बी देश पर राज करने लगे और यहाँ के लोगों को, बी देश के लोगों को गुलाम बना ले, तो यानी कि ए ने अपनी कॉलोनी बना लिया है बी को। तो ये प्रोसेस होता है Colonialism, मतलब गुलाम बना लेना। जैसे कि हमारा देश कॉलोनी था ब्रिटेन की, उन्होंने हमारे देश भारत को गुलाम बनाया हुआ था अपना। तो इसी की स्टोरी हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो इसमें स्टार्टिंग में बताते हैं कि आप अपने स्कूल के आसपास देखिए, अपने घर के आसपास देखिए और आइडेंटिफाई करिए उन चीज़ों को जो कि हमें फॉरेस्ट से यानी कि जंगल से मिलती हैं। पेपर जो कि हमारी किताब में है, जो आप पढ़ रहे हैं, वो भी जंगल से ही आया है, पेड़ों से बनता है। डेस्क जिस पर आप बैठे हैं, टेबल है ना, टेबल हो गई, डोर, विंडो, और जो डाई कलर जो होता है कपड़ों पे, कपड़ों पे जो डाई लगता है वो पेड़ों से आता है। जो मसाले होते हैं जो हम खाने में खाते हैं, सेलफोन का जो रैपर होता है, आ, sorry cellophane wrapper of your toffee, toffee का जो रैपर होता है, जो, आ, वो होता है ना वाइट वाइट कलर का, और तेंदू लीफ जो कि बीड़ी जिससे बनती है, और गम जो होती है, आ, हनी हो गया, कॉफ़ी, टी, रबर, ये सारी की सारी चीज़ें कहाँ से आती हैं? ये सब जंगलों से आती हैं। और क्या आपने चॉकलेट्स जो होती है उसमें भी तो ऑयल पड़ता है, वो कहाँ से आता है? वो साल का जो पेड़ होता है उसके जो सीड्स होते हैं उससे आता है। The tannin use to convert skins and hides into leather, tannin का इस्तेमाल किया जाता है जो होते हैं ना जानवरों की खाल को लेदर में कन्वर्ट करने में, या फिर हर्ब्स, बहुत सारे हर्ब्स का इस्तेमाल हम लोग करते हैं मेडिसिन्स में, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें जंगलों से ही तो आती हैं। फॉरेस्ट हमें बैम्बू प्रोवाइड करता है, फ्यूल वुड प्रोवाइड करता है, जो लकड़ी वगैरह, घास हो गई, चारकोल, पैकिंग, पैकेजिंग जो होती है, है ना, लकड़ी के उस जो फ्रूट्स की पैकेजिंग होती है लकड़ी के डब्बों में, और बहुत सारी चीज़ें, ये सारी की सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती है? फॉरेस्ट से मिलती है। जो अमेज़ॉन फॉरेस्ट है, अमेज़ॉन शॉपिंग ऐप नहीं, अमेज़ॉन का फॉरेस्ट है साउथ अमेरिका में, तो और या वो काफ़ी ज़्यादा घना है, बहुत सारे पेड़ हैं वहाँ पर। हमारे देश का, इंडिया का जो वेस्टर्न घाट्स है उसमें ऐसा पॉसिबल है 500 से भी ज़्यादा डिफरेंट वैरायटीज़ के जो हैं वो पेड़ होंगे, मतलब बहुत ज़्यादा वैरायटी के पेड़ हैं हमारे देश के वेस्टर्न घाट में। काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी है। डाइवर्सिटी का मतलब होता है भिन्नता। अब इतने सारे जो पेड़ हैं, इतने सारे जानवर हैं, ये धीरे-धीरे कम होते जा रहे हैं, डिसअपियर हो रहे हैं। और ये प्रोसेस हुआ था 1700 से स्टार्ट, और 1995 आते आते इंडस्ट्रियलाइजेशन का पीरियड जो था उसमें 13.9 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का जो फॉरेस्ट था ना, या फिर आप कहें 9.3% ऑफ वर्ल्ड के जो टोटल एरिया को वो क्लीन कर दिया गया, मतलब पूरी दुनिया का लगभग आप मान लीजिए 10% एरिया को साफ़ कर दिया गया और उसमें इंडस्ट्रीज़ लगा दी गई जहाँ पर पहले जंगल हुआ करता था, जंगल था या फिर वहाँ पे पेस्चर्स थे, वहाँ पे जानवर चरने जाते थे। तो इंडस्ट्रियल यूजेस के लिए बहुत ज़्यादा जंगल को काटा गया है। साल फॉरेस्ट जो है छत्तीसगढ़ में होता है।
इतना घना होता है कि ज़मीन पर सूरज की रोशनी तक नहीं पड़ती है। अब वाई डिफॉरेस्टेशन? डिफॉरेस्टेशन का मतलब होता है पेड़ों की कटाई करना। भी पेड़ों को काटने की ज़रूरत क्या पड़ती है, तो ये पेड़ों को काटना ही क्यों है? तो disappearance of forest is refer to as deforestation, मतलब पेड़ों का गायब हो जाना, पेड़ों का कटना क्या होता है? डिफॉरेस्टेशन होता है। डिफॉरेस्टेशन या जो पेड़ों का हम काटते हैं, कोई नई दिक्कत नहीं है। ये प्रोसेस स्टार्ट हुआ था कई सदियों पहले, लगभग 500 साल पहले आप मान लो, जब कॉलोनियल रूल था हमारे देश में, उस समय पर बहुत ज़्यादा ही सिस्टमैटिक हो गया था और बहुत ज़्यादा कल्टीवेशन, मतलब बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट को काटा जाने लगा था जब अंग्रेज़ हमारे देश में आए, और इससे काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हुई हमारे देश में डिफॉरेस्टेशन की। Land to be improved, 1600 century में लगभग approximately one sixth of India's land mass was under cultivation. तो 1600 में पूरे देश का एक हर छठा भाग जो था वो कल्टीवेशन में था, मतलब वहाँ पे खेती होती थी। Not that figure has gone up about now that figure has gone up to about half. तो पहले सिर्फ वन सिक्स्थ परसेंट, ठीक है, आप समझ लीजिए वन सिक्स्थ कितना होता है, हंड्रेड, मतलब हंड्रेड अगर हम लोग टोटल ले लें तो हंड्रेड अपॉन सिक्स, तो इसको अगर हम लोग काटेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स और टू फाइव ज़ा टेन ज़ीरो, और थ्री से अब अगर हम लोग फिफ्टी को काटें तो थ्री वन ज़ा थ्री और फिर उसके बाद यहाँ पे टू बचेगा और three eight eight three twenty four three seven zero, यानी कि पहले सिर्फ सत्रह परसेंट एरिया जो था वो कल्टीवेशन में था। मतलब सिक्सटीन हंड्रेड के टाइम पे, सिक्सटीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड के टाइम पे ऑलमोस्ट लगभग लगभग सत्रह से बीस परसेंट एरिया ही हमारे देश में उसमें खेती होती थी। आज हमारे देश में पचास परसेंट एरिया पर खेती की जाती है, कल्टीवेशन के अंडर है। कैसे हुआ है वो? फॉरेस्ट को क्लीन किया गया है और मतलब जंगलों को काटा है और उस पर या तो खेती करी है, घर बने हैं, या फिर आपने भी देखा होगा जब आप, जब से आप छोटे होंगे, आप तो खैर आपके टाइम पे तो बहुत डिफॉरेस्टेशन हो गया था, जब हम लोग छोटे थे ना तो हम देखते थे हर तरफ पेड़ ही पेड़, और अब आज हर जगह या तो घर हैं या तो इंडस्ट्रीज़ हैं, सड़कें हैं, सब मतलब पेड़ कटते जा रहे हैं। In colonial period cultivation expanded rapidly for variety of reason. Colonial time में जो कल्टीवेशन है वो फैला बहुत सारे रीजंस की वजह से। पहला था कि ब्रिटिश डायरेक्टली एनकरेज्ड कि भाई production of commercial crops, commercial crops उगाने का काफ़ी ज़्यादा इंकरेजमेंट किया था, जैसे कि jute, sugar, wheat and cotton. अभी कमर्शियल क्रॉप्स क्या होती हैं, देखिए जिन क्रॉप्स को बेच करके मुनाफा कमाया जा सके वो होती है कमर्शियल क्रॉप्स, जैसे कि जूट। जूट का कोई खे-, इंसान खेती कर रहा है जूट की तो वो कितना जूट रखेगा अपने पास, कुछ भी नहीं रखेगा, थोड़ा बहुत अगर ज़रूरत होगी, होगी तो रख लेगा, बाकी सारा वो बेचने के लिए ही उगाया जाता है। तो कमर्शियल क्रॉप होती है जो को सिर्फ बेचने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए उगाया जाता है। तो जूट, शुगर, वीट, कॉटन, इनको बहुत बड़े-बड़े एरिया पर बेचने के लिए उगाते हैं, तो इसको कमर्शियल क्रॉप्स कहते हैं। इन क्रॉप्स की डिमांड जो है नाइनटीन सेंचुरी में यूरोप में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई थी, where food grains were needed to feed the growing urban population and raw materials were required for industrial uses. तो ब्रिटेन में इन सब चीज़ों की, अ, खपत बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, शुगर, जूट, वीट, कॉटन, क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन बढ़ रही थी शहरों की, तो शहरों की पॉपुलेशन बढ़ती है तो कंजम्पशन बढ़ता है, और इंडस्ट्रीज़ के लिए रॉ मटेरियल की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी उस समय पर।
तो इंडिया से वो सारा का सारा प्रोडक्शन किया जा रहा था उस समय पर भी, है ना, क्योंकि हम गुलाम बन चुके थे उनके। सेकंड, अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में colonial state thought that forest were unproductive. तो देख रहे हैं आप लोग सिक्सटीन सेंचुरी के टाइम पे एक तो पॉपुलेशन बढ़ रही थी तो जंगलों की कटाई हो रही थी, इंडस्ट्रीज लग रही थी। दूसरा, इन लोगों को लगता था कि भाई जंगल जो है वो अनप्रोडक्टिव है, जंगलों का कोई काम ही नहीं है। वो कहते थे वाइल्डरनेस मतलब बेकार है, इसको हम लोग को क्या करना चाहिए, जंगलों को काटना चाहिए, पेड़ों को, और इस पर खेती करनी चाहिए, और क्योंकि खेती से फिर पैसा कमाया जा सकता है, है ना, और उससे सरकार की इनकम बढ़ेगी। तो 1880 से लेकर के 1920 तक बहुत the cultivated area rose by 6.7 million hectare, मतलब जंगलों को काटा गया और उस पर खेती करना शुरू करा गया। तो इनको ये लगता था कि भाई जंगल अनप्रोडक्टिव हैं और उसकी जगह खेती होनी चाहिए। ये देखिए, when the valleys were full, जब वैलीज यानी कि घाटियाँ फुल हो गई, पेंटिंग बाय जॉन डॉसन, एक अमेरिकन पेंटर है। Native American like Lakota tribe who lived in great North American plains had diversified economy, they cultivated maize और फॉरेस्ट फॉर वाइल्ड प्लांट्स। तो मतलब ये दिखा रखा है कि वैली फुल हो गई हैं, अब सारे के सारे भीड़ लग चुकी है जानवरों की हर जगह। तो ये पेंटिंग दिखाई गई है। अब आगे कि भाई अंग्रेज़ों ने कहा कि फॉरेस्ट क्लियर करो और फॉरेस्ट को काट के उस पर कल्टीवेशन किया जाए। अब sleepers on the track, sleepers क्या होते थे, सोने वाले स्लीपर वगैरह नहीं, जो पहले आप जो रेलवे की पटरियाँ देखते हैं ना, जो आज लोहे की होती है, वो पहले ज़माने में लकड़ी की हुआ करती थी। तो स्लीपर्स ऑन द ट्रैक्स का क्या होगा, स्लीपर्स होते हैं wooden planks laid across railway tracks. तो converting sal logs into sleepers in the Singhbhum forest, Chota Nagpur. Chota Nagpur का जो सिंगभूम फॉरेस्ट है उसमें जो साल के पेड़ थे ना, उनको स्लीपर्स में कन्वर्ट किया जाता था और आदिवासी इसको हायर करते थे कि भाई तुम अपने जंगल काटो और हमें दो, और उस लकड़ी से मतलब आदिवासी अपना घर बनाने के लिए लकड़ी नहीं काट सकते थे, मगर ये जो अंग्रेज़ हैं उनके घरों के लिए और उनके देश के, मतलब इंडिया में भी नहीं लगता था ये, ये विदेश ब्रिटेन जाता था, हमारे देश की लकड़ी ब्रिटेन जा कर के वहाँ के रेलवे के स्लीपर्स में बिछाई जाती थी। बताइए। By the early nineteen century oak forest in England were disappearing. तो नाइनटीन सेंचुरी आते आते जो ओक के फॉरेस्ट थे ना इंग्लैंड में, वो ख़त्म होते, होते जा रहे थे। इससे भाई प्रॉब्लम हुई टिम्बर की, यानी कि लकड़ी की सप्लाई किस तरीके से होगी रॉयल नेवी को। तो how could English ships be build without a regular supply of strong and durable timber. तो अच्छी टिम्बर की सप्लाई के बिना पहले शिप्स जो हैं वो लकड़ी के बनाए जाते थे ना, तो अगर शिप्स, फिर शिप्स का अंदर का सामान कैसे बनेगा अगर लकड़ी की सप्लाई नहीं होगी। How could imperial power be protected and maintained without ship, और इंपीरियल पावर को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाएगा अगर शिप्स ही नहीं होंगे तो। तो फिर भाई देखिए क्या हुआ, एटीन ट्वेंटीज़ आते आते पार्टी सर्च पर निकली, एक्सप्लोर किए कि भाई इंडिया के फॉरेस्ट कैसे हैं, और 10 साल विद इन अ डिकेड, 10 साल के अंदर अंदर trees were being felled on a massive scale and vast quantity of timber were being exported from India. तो 10 साल के अंदर अंदर खूब पेड़ गिराए गए और बहुत ज़्यादा टिम्बर, बहुत ज़्यादा लकड़ी जो है बाहर भेजी गई। ये रेलवेज़ का स्प्रेड जो हो गया था एटीन फिफ्टीज़ से हमारे देश में भी हो गया था। अब इससे नई डिमांड आ गई, पहले तो अंग्रेज़ों के लिए भेजा जा रही थी लकड़ी, अब हमारे देश में इंडिया में भी रेलवेज़ बिछानी शुरू हो गई थी तो और ज़्यादा पेड़ काटे गए। रेलवेज़ जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे कॉलोनियल ट्रेड के लिए, क्योंकि उनको अपने कॉलोनियल यानी कि अगर उन्हें हमारे देश को गुलाम बना के रखना था तो उनके लिए भी रेलवे बहुत ज़रूरी थे। हमारे देश से सामान कैसे लेकर के जाएंगे अपने देश में पोर्ट्स पर, है ना, और फिर एक जगह से दूसरी जगह खुद कैसे जाएंगे। To run locomotives wood was needed as fuel. Locomotives यानी कि जो गाड़ियाँ हैं या ट्रेन है उसको चलाने के लिए कैसे चलाते थे, लकड़ी को, कोयले को भट्टी में डाल डाल के और चलाया करते थे। रेलवे लाइन के स्लीपर्स बनाने थे, है ना, उन सब चीज़ों के लिए बहुत सारे पेड़ काटे गए थे। तो each mile of railway track was between इतना इतना ज़्यादा, मतलब 1760 से लेकर के 1760 से twelve thousand sleeper, sorry two thousand sleepers तक उसमें लगाए जाते थे। एटीन सिक्सटीज आते आते रेलवे नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा एक्सपैंड हुआ। 1890 तक लगभग 25,500 किलोमीटर का ट्रैक बना दिया गया था इंडिया में। 1946 तक जो लेंथ थी वो ट्रैक की वो seven lakh sixty five thousand kilometre तक हो, हो गई थी। जैसे जैसे रेलवे ट्रैक बढ़ा इंडिया में और भी ज़्यादा पेड़ जो है वो काटे गए। अब देखिए पहले तो पेड़ काटे गए स्लीपर्स बनाने के लिए और चीज़ें बनाने के लिए, फिर उसके बाद जंगलों में से रेलवे लाइंस निकाली जाने लगी तो पेड़ काटे गए, है ना। तो इसमें अर्ली 1850s में मद्रास प्रेसिडेंसी में ही पैंतीस हज़ार पेड़ जो हैं वो हर साल काटे जाते थे स्लीपर्स को बनाने के लिए। और गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट्स दिए हुए थे लोगों को ताकि भाई उनकी ज़रूरतें पूरी हो सके, मतलब कॉन्ट्रैक्ट दे रखे थे कि भाई हमें पेड़ काट के दो। ये कॉन्ट्रैक्टर्स जो हैं were began began cutting trees indiscriminately, मतलब बिना सोचे समझे पेड़ काटे जाने लगे। फॉरेस्ट जो थे around railway tracks fast started disappearing, तो रेलवे ट्रैक्स के आसपास के जो फॉरेस्ट थे वो बिल्कुल गायब होने लगे थे। Elephant piling square of timber at a timber yard in Rangoon, तो उठा रहा है एलिफेंट इस टिम्बर के उसको, है ना। फिर ये है एक इंडस वैली रेलवे जो थी वो इतनी बड़ी थी भाई, इतना मतलब बहुत बड़ा एरिया बनाया जा रहा था तो बहुत सारे पेड़ उसके लिए काटे गए थे, यही इसमें बताया गया है। देखिए लॉग्स हैं, ये पेड़ कटे हुए हैं। और women returning home after collecting fuel woods, तो देखिए जो ट्राइबल लोग होते हैं वो पेड़ काट वो पेड़ काट के लकड़ियाँ नहीं लेके जाते हैं, वो पेड़ से जो नीचे टहनी गिरी हुई होती हैं वो लेकर के जाते हैं उठा करके, है ना। तो बहुत ज़्यादा नुकसान किया गया था पेड़ों का अंग्रेज़ों के। 1.3 आता है प्लांटेशंस, तो large areas of natural forest were also cleared to make way for tea, coffee and rubber plantation to meet Europe's growing need for these commodities. तो बहुत सारे पेड़ काटे गए और पेड़ काट करके टी, कॉफ़ी और रबर के प्लांटेशन लगाए गए, क्योंकि वहाँ पे चाय कॉफ़ी की बहुत ज़्यादा डिमांड थी और रबर भी टायर्स वगैरह में यूज़ की जाती थी। तो कॉलोनियल गवर्नमेंट ने जो है बहुत सारे फॉरेस्ट जो हैं वो काटने शुरू कर दिए और बहुत सारे एरियाज़ इंडिया के चीप रेट्स में यूरोपियंस को बेच दिए। अब उनको आराम से काटा जा सकता था और उस पर पेड़ काट करके टी और कॉफ़ी उगाई जा सकती थी। तो हम लोगों ने इसका जो पार्ट वन है डिफॉरेस्टेशन वाला वो देख लिया है और राइज ऑफ कमर्शियल फॉरेस्ट्री ये वाला पार्ट जो है हम आगे नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। तो अगर अच्छा लगा है वीडियो तो ज़रूर इसको लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। Thank you.